हलो दोस्तो मैं खष्ए कि आप सबका स्वागत करता हूँ आप सबके अपनी यूटूब चैनल लर्निंग गुरूप मैं एक नई विडियो सीरीज चालो किया हूँ आप सबके लिए इकनोमिक्स के बारे में वो भी economics जो पूरा economics होंगा हमारा सुक्ष में अर्थशास्तर बोलो आप या स्तुबल अर्थशास्तर बोलो ये पूरा का पूरा economics मैं आपको parts-parts करके हिंदी language में समझानी वाला हो तो ये video series हमारे करीबन चलेंगी तीन से चार मिने तक मैं यहाँ पे आपको पूरा economics पढ़ानी वाला हो तो आपको कही और जाने की जरुवत नहीं है अगर आप economy सीखना चाते हो तो इस channel के साथ connected रहीएगा और बाकी ज्यादा बात नहीं करूँगा मैं इस video में मैं आपको आज जो topic सिखानी वाला उस topic का नाम है सुक्ष मार्थशास्तर क्या नाम है सुक्ष मार्थशास्तर इस इंग्लिश वर्ड भी आप थोड़ा थोड़ा समझते चलिए इसको बुलाते हैं micro economics क्या बुलाती है इसको हम micro economics अब मेरे बात को देहान से सुनिए हम पहले तो economics के बारे में थोड़ी बात करी लेते हैं economics क्या है तो बोला जाता है जहां हम पैसे की study करते है जहां पैसे की study करते है मतलब money की जहां study होती है उसी हम क्या बुलाते है अर्थशास्तर करके बुलाते है जहां अर्थ मतलब ही पैसा होता है मतलब पैसे का शास्तर मतलब science of money मतलब ऐसा शास्तर जहां पैसे के बारे में पढ़ा जाता है उसे क्या बुलाते है अर्थशास्त्र बुलाते है तो अगर हम अर्थशास्त्र के जनक की बात करें कि एक्चुली ये अर्थशास्त्र बनाया किसने तो हमें दो जनक देखने को मिलते है अगर कोई पूछे कि पुराने समय में जो अर्थशास्त्र के जनक थ जाता है अगर कोई पूछे कि आधोनीक अर्तशास्त्र के जनब कौन है मतब जो अभी चल रहा है modern economics उसके जनब कौन है अगर आपको यह पूछता है तो उसका answer बनता है हमारा Adam Smith क्या बनता है Adam Smith बहुत सारे बच्चों को यह चीज पता नहीं होती क्यों मालूम नहीं क्यों नहीं होती बट यह बेसिक चीज है ना यह पता होनी चाहिए इसलिए मैंने आपको यह चीज़े पता दिया तो आपको थोड़ी से understanding आ गई होंगी कि अर्तशास्त्र मतब पैसी के बारे में पढ़ अर्तशास्र जिसको इसको macro बुलाते हैं और इसको English में macro बुलाते हैं जैसे देखो आपका Hindi में बढ़ा रहा हो इसका मतब यह नहीं कि मैं English नहीं बूलूँगा आपको English और Hindi दोनों में समझना है ताकि आपको better understanding आ सके ठीक है तो वीडियो में आप यह मत बुलिएगा कि स बुल सकते हो कि सर आप English में और Hindi दोनों में बढ़ाते हो तो पीटा bilingual पढ़ना बहुत जरूरी होता है कभी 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 कोनम इसके ऐसे words आ जाते है जो हमें Hindi में नहीं समझ में आते तो उसे हमें English में देखना पड़ता है तो ऐसी चीज़े होती है इसलिए मैं आपको दोनों में क्या होता है महां आर्थी क्रियाओगा क्या करते है अध्यान करते हैं किसका अध्यान करते हैं हम आर्थी आर्थिक क्रिया का मतलब क्या हुआ जिनमें पैसा इन्वाल हो मतलब जैसे मैंने एक पेन खरीदा मतलब पेन लिया और पैसे दिया तो यह कुझसी क्रिया हो गई आर्थिक क्रिया हो गई तो एक और क्रिया होती अनार्थिक क्रिया हो भी समझे लो आप जब जहाँ पैसी का involvement नहीं होता, वहाँ पैसा नहीं आता, बस कोई काम होता है, उससे बुलाते हम अनार्थिक क्रिया, जैसे खाना बना के खा लिया, तो ये अर्थिक क्रिया नहीं है, ये कौन सी क्रिया है, अनार्थिक क्रिया है, लेकिन होटल में जाके खाना खाया, तो ये अर्थिक क्रिया ब और इसके विशलेशन की कितनी पद्दतिया है, दो पद्दतिया है, तो एक विशलेशन पद्दति है, सुक्ष्म विशलेशन पद्दति, और दूसरी है, एक है स्तूल विशलेशन पद्दति, तो अब इन दोनों पद्दतियों को हमें समझना है, इसी सुक्ष्म विशलेशन पढ़ेंगे उसे हम क्या नाम देंगे स्टूल अर्थ शास्थर तो मतलब हम सबसे पहले तो आज जो हमारे टॉपिक चालू हुआ है वह का है सुक्ष्म अर्थ सैस्थर से हम सुक्ष्म अर्थ शास्थर स्टूल अर्थ videos यह पूरी संकल करनाव की बर समझ लें था प्रोफेसर रेंगर फ्रिशर ये उनका नाम था उन्हों ने 1935 में हमें इन विदवान ने सुक्ष्म अर्थशास्त्रों और स्टूल अर्थशास्त्रों ऐसे दो आगे हम इंका मिनी समस्ते तो हमारे पासे लिखा आ रहा है कि सुक्ष अर्थशैस्र के एक घटक का या एक अंग का या चोटे घटक का अध्यायन करके निशकर्ष निकालनी की पद्दती को सुक्ष्म विशलेशन कहा जाता है मतब अगर हम किसी एक घटक का या फिर एक किसी अंग का एक छोटे से भाग का क्या करते हैं अध्यायन करते हैं और निशकर्ष निकालते हैं तो ऐसे पद्दती को क्या कहा जाता है विशलेशन जैसे मान के चलो मैं एक परिवार है एक परिवार में कुछ पाच मेंबर है कितने मेंबर है पाच मेंबर है एक दो तीन चार पाच ठीक है ये पाच मेंबर एक परिवार मतलब एक घटक हो गया एक चोटा सांग हो गया अगर इसका मैं अध्यायन करू और कोई निशकर्ष निकालू कि परिवार के लोग अच्छे है, इस परिवार के लोग हेल्दी है, तो मतलब एक परिवार का अध्यान, मतलब छोटे से परिवार का अध्यान कराओ, क्योंकि पूरे देश में तो कितने सारे परिवार है, तो अगर मैं किसी छोटे से खटक का अध्यान करके निशकर्ष निकाल को स्टूल विशलेशन कहते हैं तो अगर आप संपूर्ण अर्थविवस्था का एक साथ अध्यायन करते हो आपक रूप में बड़े पैमाने पर मतलब एक परिवार के नहीं पूरी जो इसे भारत देश में जितने भी परिवार होंगे उन सक्का अध्यायन अगर आप एक अध्यायन करना क्या हो गया सुक्षम विशलेशन मतलब एक जंगल है जंगल में बहुत सारे पेड़ होते हैं तो एक पेड़ का अध्यायन करना क्या हो गया सुक्षम विशलेशन हो गया और संपूर्ण जंगल के बारे में अध्यायन करना क्या हो गया स्थूल विशलेशन हो गया समझ मैं यह बात आपको तो आर्थिक विशलेशन की इन दोनों पद्दतियों के आदार पर अर्थशास्त्र को निम्न दो भागों में बाटा गया है इनी आर्थिक विशलेशन की पद्दतियों को हमने दो भागों में बाटाया है और हमने दो अर्थशास्त्र बनाए हैं सो हमने जो दो अर्थ शैस्त्र बनाए वो यह है हमारे पास एक है सुक्ष्म अर्थ शैस्त्र और एक है हमारा स्टूल अर्थ शैस्त्र जब हम छोटे से बाग का द्यान की बात करेंगी तो वहां सुक्ष्म अर्थ शैस्त्र आएंगा जब तो सुक्षम अर्थ शैस्र के अंदर हमारे पास पहले तो हम इसका मिनिंग समझ लेते हैं सुक्षम का सामाने अर्थ होता है छोटा होना अंग्रे जी में इसको क्या कहते हैं माइक्रो कहते हैं और अर्थ ही क्या होता है इसका अगर हम माइक्रो का अर्थ निकालते हैं तो इसका मतलब होता है अर्थेन तो छोटा जब हम अर्थवेसा के घटक का व्यक्तिकत रूप से सुक्ष्मरिती के दुबारा अध्यान करते हैं तो उसे हम क्या कहा जाता है सुक्ष्मर्थ शासर कहा जाता है सुक्ष्मार्थ शैस्त्र कहा जाता है सुक्ष्मार्थ शैस्त्र में जो अध्यायन किया जाता है वो किसी व्यक्ति का होंगा किसी एक विशिष्ट व्यक्ति का हो सकता है हाँ इसलिए इसे हम कभी-कभी व्यक्तिगत या वेस्टी देखो इसे कभी-कभी व्यक्तिग क्या किया जाता है अध्यायन किया जाता है यह इसे व्यक्तिकत अर्थशासर भी कहते हैं आगे लिखा है यहां पे यहां क्या होता है एक छोटे से घटक का अध्यायन करते हैं अध्यायन करते हैं और निशकर्ष निकालते हैं जैसे मैं आपको यह एक्जामपल से बताया एक घटक का क्या करते है अध्यान करते है या फिर एक उद्दोग का अध्यान करते है और संपूरना अर्थवस्ता करे यह निशकर्ष निकालने की क्या की जाती है कोशिश की जाती है बहुत सिंपल है बीटा नहां से सुनना अगर देखो अगर कोई इंसान है ठीक है कोई इं इंसान बना लिता हूँ, यह मैंने इंसान बना लिया, Mr. A है, तो मैं इनके body से अगर एक बुन खुन निकालू और उसकी जाज करू, तो मुझे पता चल जाएंगा कि Mr. A को क्या-क्या बीमारिया है, तो जैसे ही, मतलब मैंने एक बुन खुन की जाज करके संपूर्ण शरीर क के बारे में बता दिया, तो सेम वैसे ही होता है सुक्षमर्थ शास्रमी, मतलब हम संपूर्ण अर्थविवस्ता के, संपूर्ण अर्थविवस्ता के क्या करते हैं, संपूर्ण अर्थविवस्ता के एक छोटे से घटक का दयन करते हैं, और संपूर्ण अर्थविवस्ता के बारे में निश्कर्ष निकाले की क्या करते हैं कोशिश करते हैं जैसे मान के चलो मैंने A की देखा एक चीज़ देखते हैं मान के चलो छोटा सा हम बात करते हैं तो A की इंकम थी 100 रुपे और A अपनी इंकम से खुश नहीं था तो मैंने ऐसे A, B, C, ऐसे 4-5 लोगों का अध्यान किया और मुझे पता चला कि भारत देश के लोगों की आए बहुत कम है और भारत देश के लोग कुश नहीं है ऐसा मैंने एक निशकर्ष निकाल दिया मतलब अध्यान मैंने पूरे भारत देश का किया क्या, नहीं किया, मैंने 10-12 लोगों का अध्यान किया और मैंने ये निशकर्ष निकाल दिया, मतलब हम एक छोटे से घटक का अध्यान करके जब संपूर्ण अर्थवस्ता के बारे में बात करते हैं ना तो कुन सा अर्थ शैस्त्र होता है हमारा सुक्षम अर्थ शैस्त्र होता है I think आपके बात clear हो गई होंगी अगर हम आगे बात करते हैं तो मैंने आपके लिए यहाँ और भी बाते लिखाओ जैसे आप यहाँ पढ़ते हैं फिर समझाते हैं सुक्ष्मा अर्थ शैस्त्र में एक व्यक्ति, सुक्ष्मा अर्थ शैस्त्र के अंदर एक व्यक्ति, एक परिवार, एक उद्दो या एक विशिष्ट वस्तू की कीमत का अध्यायन किया जाता है, मतलब हम यहां बड़ी चीजों का अध्यायन नहीं करते, सभी इंसानों की का करेंगे अद्धायन करेंगे जैसे एक व्यक्ति के लिए जैसे छोटी घटक कैसे होते हैं यहां एक्जामपल में आपके लिखाओ कि व्यक्तिकत उपभोगता अपना संतुलन कैसे बनाता है इसका विचार सुक्षमा और्थशास्त्र में किया जाता है संपूर्ण जैसे भारत दिश में रहने वाले या किसी अर्थविस्ता में रहने वाले सभी विक्तियों का ध्यायन सुक्षमा और्थशास्त्र में नहीं किया जाता इसलिए बोला है कि संपूर्ण और्थविस्ता का उपभोग कितना है इसका ध्यायन सुक्षमा और्थशास्त्र में न मांग का अध्यायन सुक्षम औरत्यशास्र में किया जाता एक व्यक्ति की मांग कितनी है या एक उद्धोग की मांग कितनी है इसका अध्यान किया जाएंगा संपूर्ण उद्धोग की मांग या संपूर्ण औरत्यशा की मांग का अध्यायन इसमें नहीं किया जाता मतलब य चुटी चुटी बातों का अध्यायन किया जाता है, बड़ी बातों का अध्यायन नहीं किया जाता, जैसे एक वेक्ति की मांग कितनी होंगे ये बता देंगे, और एक उद्धुक की मांग कितनी होंगे, ये सुक्षमार्थाशासर में बताएंगे, लेकिन संपूर्न उद्ध कितनी है संपूर्ण देश की मांग कितनी है इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे किस सब इसमें बात नहीं करेंगे सुक्षमा औरतशासर के अंदर नहीं बात करेंगे मतलब इसमें अध्यायन नहीं किया जाता है अगर आगे हम बात करते हैं तो यहां पर विशिष्ट वस्त का द्यायन नहीं किया जाता जैसे देखो आमगाव में एपल की किमत कितनी होंगी जहां में रहता हूँ वो गाव एक आमगाव गोदिया में आता है महारश्ट में आता है तो उसमें आमगाव में एपल की किमत कितनी होंगी इसका द्यायन किया जाता है लेकिन लेकिन पूरे भारत देश में आपल की कीमत कितनी होंगी इसका अध्यायन नहीं कर सकते क्योंकि एक आमगव चोटा एरिया हो गया तो मतला हम एक विशिष्ट वस्तू की कीमत का अध्यायन कर सकते होगे एक चोटे से प्लेस के लिए हम सभी वस्तू की कीमत का अध्यायन नहीं कर सकते सामान के बारे में निशकर्ष निकालने की क्या करता है बस कोशिश करते हैं चोटी सी बात का अध्यान करेंगे और उस बात को ध्यान में रखकर हम यह चीज़ करेंगे कि क्या हो सकता है आपको यह बात समझ में आ गई होंगी सो और भी आपके लिए कंक्लूजन के तौर पर कुछ बाते लिखी गई है सारांश में इसकी समरी बना के दिया हूं मैंने शारांश में सुक्षम अर्थ शैस्त्र में आर्थिक विशलेशन का एक ऐसा प्रकार है जिसमें अर्थिवस्ता के केवल एक छोटे से भाग का क्या किया जाता है अध्यान किया जाता है मतलब सुक्षम अर्थ शैस्त्र के अ आपको इसमें चीजे समझ में आ गई होंगी, आगे हम बात करेंगे परिभाषाओं के बारे में, कि सुक्षमर्थचास्र की परिभाषाओं के बारे में, कि सुक्षमर्थचास्र की परिभाषाओं क्या है, तो प्रोफेसर के यी बोल्डिंग करके है, उन्होंने सुक्षमर् सुक्ष्मा अर्थ शास्त्रा आर्थिक विश्लेशन के अईशी शाका है जिसमें व्यक्तिगत गटकों के आर्थिक विवारों का अध्यान किया जाता है उसके आर्थिक विवारों का क्या किया जाता है अध्यान किया जाता है और फिर वह व्यक्ति एक परिवार हो या एक वि विशिष्ट घटक को का अध्यायन किया जाता है ना कि सबी घटक मिल कर बने समूओ का। यह यह बोलना चाहते प्रोफेसर की सुक्षमारत शैस्त्र आर्थिक विश्लिशन की एक शाका है जहां पर व्यक्तिकत घटकों के आर्थिक विवारू का अध्यायन किया जाता है एक विक्ति का अध्यायन करेंगे एक परिवार का अध्यायन करेंगे एक विशिष्ट बाजा जो शुल्क है इनूं ने तो definition बहुत आसान दी है ये बोलते हैं सुक्ष्मार्तशास्थर का मुख्योब करन कीमत सिद्धान्त है मतलब सुक्ष्मार्तशास्थर में सबसे इंपोर्टन जो चीज है वो है भूते हैं कीमत सिद्धान्त guessing सुक्ष्मृ रुत्ष्यास्र समझत रूंग को सुक्ष्म OnStra की मातस्या schwmanni jasra आजाएंगा ऐसे इनकी बातों का हमाल पास यह ब decía हुआ इसा इनकी मांनता होका हम ्दब बहुत जरूरी है कि सुक्षम अर्थशासर का अध्यान जब भी हम करेंगे तो कुछ बातों को हमें मानना पड़ेंगा इसकी कुछ महत्वा पूर्ण माननेता है क्या माननेता है तो पड़ते हैं तो बोलते हैं ये कि अर्थेव्यवस्ता में पूर्ण रोजगार की स्थिति है देखी ये जो माननेता है इसकी पहली माननेता ये होते है कि अर्थेव्यवस्ता में कून सी स्थिति है पूर्ण रोजगार की स्थिति है लेकिन ये जो माननेता है वो सही नहीं है आप भी बताओ किसी भी देश में कभी पूर्ण रोजगार नहीं होता कोई ना कोई बेरोजगार होता ही है तो ये बात थोड़ी सी इनके माननेता अलग है पर सुक्षमार्थशासरप की जब भी अध्यान करेंगे हम ये बात को मानके चलेंगे कि समपूर्ण अर्थविवस्ता में पूर्ण रोजगार है हर इंसान के पास काम है ना कि सभी लोग के अपने एक इनकम है इस कारण अलग-अलग वस्तों के उत्पादन में उत्पादन साधनों का वित्रण किश प्रकार किया जाए ये प्रमुख समश्या रहती है तो इस वज़े से अगर सबके पस रोजगार है तो उत्पादन के साधन किसको कितना दे जो उत्पादन के क्या होते है साधन होते है वो उत्पादन के साधन क्या होते है उत्पादन के साधन होते है भूमी, श्रम, पुंजी और सहस ये तीन क्या होते हमारे उत्पादन के सारी चार क्या होते हमारे उत्पादन के साधन होते तो फिर किसको कितनी भूमी दी जाए क्या काम करने कितनी भूमी जाएंगी कितना लेपर लगेंगा कितना पैसा लगेंगा और कितना सहासी लोग लगेंगी मतब काम करने वाले लोग लगेंगे तो ये decide कर पाना क्या होता है problematic होता है एक प्रमुख समश्या रहती है क्योंकि सब के पास रोजगार है आपके पास काम हो जाए तो आप बदबर काम पे जाओंगे क्या नहीं जाओंगे न अगर आप पैसे आ रहा है तो तो ये उत्पादन सादनों का वित्रन कैसे करना है एक प्रमुख समश्या रहती है बोलता है तो फिर हम इन प्रमुख इससे वज़े से क्या होता है फिर सादनों का वित्रन कीमत के आदार पर किया जाता है इस कारण कीमा सिद्धान का विशलेशन या सुक्षम और तशास्रम में मुख्य विशय बन गया है इसलिए कि उत्पादन साधनों को कितनी कीमत देनी है कितनी देनी है वित्रन कैसे करना है इसके लिए सबसी इंपोर्टन क्या बन जाता है किमसी दल बन जाता है मतलब जो हमारा भूमी है उस भूमी के उपर कितनी लगान देनी चाहिए एक श्रम है जिसको कितनी मजदूरी देनी चाहिए पुझी पर कितना ब्याज देना चाहिए पुझी पर कितना ब्याज देना चाहिए और साहस जो होता है चाओता उसको कितना लाब देना चाहिए यह सब बाते हमें सुक्ष मारतशास्तर में पढ़नी पढ़ती है इसलिए यहां कीमत सिद्दान के कितना देना है क्या प्राइज होंगी यह important होता है इसलिए प्रोफेसर शुल्क जी ने कहा था कि सुक्ष मारतशास्तर जो है वो उसमें कीमत सिद्दान क्या है मुख्यादार है तो यही चीज हमारे पास दिखाई गई है तो हमें यह पढ़ना है तो जो मैंने आपको अभी बताया तो वो सुक्ष मारतशास्तर की विशेस्तर मतलब अर्द था परिबाशा यह थी तब हम सुक्ष मारतशास्तर की क्या पढ़ लेंगे कुछ विशेस्ता है तो आपको इस वीडियो से क्या क्या क्लियर हो जाएंगा सुक्ष मारतशास्तर का अर्द पता चल जाएंगा उसकी परिवाश है पता चल जाएंगे और उसकी विशिस्ता है पता चल जाएंगे तो 20 मिनिटों होई गए है हमारे विशिस्ताओ के लिए हमें 10 मिनिट लग जाएंगे तो हम विशिस्ताओ को पढ़ना क्या करते हैं चालू करते हैं ठीक है तो पहले विशिष्टा है हमारे पास विशिष्ट घटक का अध्यायन तो हमने पहले ही बात किये सुक्ष महर्च शास्रमे संपूर्ण अर्थविष्टा का अध्यायन नहीं किया जाता है बलकि छोटे घटकों का क्या किया जाता है अध्यायन किया जाता है मतलब एक विशिष्ट गटक का अध्यान किया जाता है मतलब एक व्यक्ति या परिवार की मांग या विशिष्ट वस्तू की कीमत का निर्दारन या व्यक्तिकत आए मतलब छोटे छोटे जो गटक होते विशिष्ट गटक होते उनका अध्यान इसमें किया जाता है संपूर्ण अर्थ विस्ता का अध्यायन नहीं किया जाता फिर आपने देखे होंगे यहां में पेपर लिख के रखाओ क्यों लिखाओ क्योंकि पेपर में कोश्चन आता है कि सुक्षम अर्थ शास्र का अर्थ बता कर उसके विशिस्ता ये बताओ तो ये बहुत इंपर्टन कोश्चन बनता है तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया कि सुक्षम अर्थ शास्र के अंतर बन संपूर्ण अर्थ विश्ता का अध्यायन नहीं करते हैं बलकि एक छोटी से बाग्का क्या करते हैं अध्यायन करते हैं कि आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास जो नेक्स आया है अर्थ विश्ता का सुक्षम अध्यायन अर्थ विश्ता का क्या करते हैं हम यहां पर सुक्षम अध्यायन करते हैं सुक्षम अर्थवस्ता का सामोईक रूप से अध्यायन नहीं किया जाता बल्कि एक विशिष्ट घटक या सुक्षम अध्यायन किया जाता देखो हम जब सुक्षम अर्थवस्ता बूलते हैं तो हम पूरे अर्थवस्ता के बारे में बात नहीं करते चुटी चुटी घटकों का अध्यायन करके हम संपूर्ण अर्थविस्ता के बारे में निश्कर्ष निकालते हैं तो यही बात या लिकिया है इसमें संपूर्ण अर्थविस्ता के असंक्य घटकों के संतुलन का स्वतेंतर रूप से अध्यायन किया जाता है देखो मतलब यह बोलना क्या चाहता है बिटा कि यहां अरतेवर समय बहुत सा रेकट का है रोजगार हो गया बेरोजगारी हो गया जन्संक्या हो गई तो यह सबका एक साथ स्टड़ी नहीं करेंगे हम छोटा छोटा करके क्या करेंगे study करेंगे जैसे ग्रामीन इलाके में मतलब कोई एक गाव है तो उसमें ग्राम कुछ लोग अमेर होते हैं कुछ गरीब होते हैं तो हम पहले अमेर लोगों की पढ़ाई करेंगे फिर गरीब लोगों की पढ़ाई करेंगे मतलब बूलते हैं उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग, निम्न वर्ग, ऐसे वर्ग की अद्यायन करते हैं मतलब सिंपल बात में अगर ये कहा जाए तो हम सिधा सिधा बोल सकते हैं क्यों शक्ष्मा और चशैस्रमे चोटे गट्कों का स्वतन्त रूप्च अद्यायन किया जाता है और फिर उनको अभी चोटे चोटे गट्कों को एक साथ लाया जाता है यही बात यालिकी है उसी प्रकर, अलग-अलग गटकों के आपसी संबन्दों का अध्यान भी किया जाता है जैसे देखे, रोजगार और जनसंक्या का संबंध है या नहीं है है, जनसंक्या जादा रहेंगा तो रोजगार कम मिलेंगा लोगों को मतलब बेरोजगारी आजाएंगी और जनसंग क्या काम है मतलब सब लोगों को रोजगार मिलेंगा मतलब बेरोजगारी गम हो जाएगी मतलब रोजगार और जनसंग क्या काफ संबंध है न तो ऐसे संबंधों का क्या किया जाता है इसमें अध्यान किया जाता है सुक्षमार्थिक विशलेशन में विशिष्ट वस्तू के लिए एक व्यक्ति की मांग का द्यायन किया जाता है मतलब एक व्यक्ति की मांग का द्यायन इसमें किया जाएंगा और इस आदार पर वस्तू की बाजार मांग का क्या लगाया जाता है अनुमान लगाया जाता है मतलब हम A वेक्ति की मांग का द्यान करेंगे और B वेक्ति की मांग का द्यान करेंगे A का पहले पुछेंगे फिर B का पुछेंगे फिर C का पुछेंगे फिर इन अलग-अलग वेक्ति का वेक्तिकत मांग पता चल जाए तो A और B और C इन सब को प्लस करके हम उसकी क्या पता कर लेंगे बाजार मांग पता कर लेंगे मतलब क्या हुआ सिंपल सुचो A का मांग की अद्यान किया B की मांग का द्यान किया C की मांग का द्यान किया और फिर मैंने समो बना लिया तो मुझे बाजार मांग का अनुमान लग गया कि जैसे मांग के चले A 10 मांग करता है B 20 मांग करता है यह 30 मांग करता है तोटल में लाके कितना हो गया 60 मांग तो हम बोल सकते A की व्यक्तिकत मांग 10 है B की व्यक्तिगत मांग 20 है C की व्यक्तिगत मांग 30 है और बाजार मांग क्या हो सकते हैं अनुमानीद 60 हो सकती है सबका प्लस कर देंगे तो हम मतलब हम व्यक्तिगत गटकों का अध्यायन करके हम पूरे संपूरुन के बारे में क्या निकालते हैं निश्ट करश निकालते हैं चोटे से घटक का अध्यान करके देखिए यह सकेंड नंबर की सम्स विशेस्ता है थी इसकी यह थर्ड नंबर पे हमार पास विशेस्ता यह हैं क्या है विशेस्ता में पढ़ लेते एक बार सो सुक्ष्म घटक के अध्यान से समुव संतुलन का अध्यान मतलब छोटे छोटे घटक का अध्यान करके समुव संतुलन का अध्यान करते हैं मतलब छोटी छोटी बात को बढ़ेंगे और फिर एक बढ़ी चीज़ को बढ़ेंगे जैसे देखो यहां लिखाई है सुक्षमा अर्थ शास्रमें व्यक्ति गटकों के संतुलन का ध्यान किया जाता है जैसे एक उपवक्त अपनी सीमीत आई से अधिक्तम संतुष्टी प्राप्टर करने के लिए किस प्रकार संतुलन करता है जैसे देखो यहां संतुलं का द्ध्यन की आजाता है फ़लता है एक इंसान है जिसके आई कितनी है? हजार रुपए है मानके चलो तो यह हजार रुपे में किस तरीके से उपयोग करता है? जिसे क्या हो जाए अधिक्तम संतुष्टी मिल जाए मिल जाधा से जाधा इसको खु किसी गाओ का बाजार है आम गाओ का बाजार है तो आम गाओ में बाजार वाले लोग होंगे तो वह अपन कितना ज़्यादा प्रॉफिट कमाएं जैसे आम गाओ के बाजार वाले का एक का नाम ले लेते हैं यह जो बाजार में रहने वाला व्यक्ति है यह अधिक से अधिक आ अर्थशेस्त्र में किया जाता है जिसी या लिखा है एक बार हम पढ़ लेते हैं इस प्रकार व्यक्तिक अध्यायन के आधार पर बाजार और उद्दोग समुहों के संतुलंग का अध्यायन किया जाता है जिसे एक व्यक्तिका संतुलंग पता चल गया तो हम संपूर व्यक्त का संतुलन का इसे बनता है इसका अध्यायन किया जाता है लेकिन लिखाई है यहाँ पे समुह संतुलन का अध्यायन करते समय समुह की संकलपना संकुचीत होती है मतलब कि हम यहाँ पे एक छोटे से विक्तिक अध्यायन करते हैं पूरे समुह का अध्यायन नहीं करते हैं अर्थेविवस्त्रा के संपूर्ण व्यक्तिगत गटकों का सामोई कुरूप से अध्यायन नहीं करते दूसरे शब्दों में हम कहें तो सुक्ष्मा अर्थविवस्त्रा में क्या होता है संपूर्ण अर्थविवस्त्रा का अध्यायन नहीं किया जाता बोलने का कंक्लूजन तो एक ही निकल में आया बेटा कि हम अर्थशासरक में चोटे-चोटे गट को काद्यान करेंगे ना कि बड़े गट को काद्यान करेंगे तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं तो हमने बात के थे कि एक प्रोफेशर शुलक जी की परिवाश आपको याद होंगी तो हम उन्होंने किमा सिद्दान क्या है इसका मुख्या आदार है तो यह इसके एक विशिस्ता है क्योंकि सुक्षमा अर्थशासरक में जो मुख्या आदार है वो कोन है किमा सिद्दान है सुक्षमा अर्थशासरक की माननेता है कि उत्पादन के साधन क्या होते हैं सिमीत होते हैं जिससे द पूंजी बताया, साहाज बताया, यह सीमी सादन है, तो इन सीमी सादनों से विबिन्न वस्तू का उत्पादन कैसे किया जाए, या इन विबिन्न सादनों का वित्रन कैसे किया जाए, यह प्रमुख समश्या रहती है, इसके पहले हमने बात कर चुके है, तो यह वित्रन की दान देते हैं कीमत पर निर्भर रहते। कि लिखाइए對 वित्रन मुख्यतों साद्णों की कीमट पर क्या करता है निर्भर करता है इसले सुख्षम और uploaded इसले है पहले वस्तुम सादन की यह सापेक्ष कीमत किया जाता हैJIS Kारण і कीमेश जिद्दा निर्दारण का मुख्य क्या बन चुका है अदार बन चुका है यह यहार यह मुक्य आदार इसलिए है क्योंकि उत्पादां के साधसी मीत है तो उत्पादां साधन्यों का वित्रन कैसे किया जाएAN किसको कितने वह मीं दी जाए किसको कितने पुझी लगेंगी यह किसकी क्या करते हैं टो हम इसके क्या करते है Audhyi दॉब और बात में उनका एक कीमत fix करते हैं, कीमत निशित करते है, मतल बोलने का मनलब ये हुआ कि जो कीमत निर्धारन हुआ न हुदपाद लूक। वो कहा किया जाता है सुक्षमर्त शैस्त्र में किया जाता है इसलिए सुक्षमर्त शैस्त्र में कीमा-सिद्धांद को मुख्यहदार माना गया है गया है ते इसके चौती विसिस्टाई थी आपको समझ में आ गई हूंगी फिर यह बहुत important विसिस्ता है देखो किसी भी चिस की कीमत का अगर आपको निर्धारन करना है न तो हमें दो बातों का पता होना चाहिए क्या होना चाहिए मांग और पूर्ती किसी भी वस्तु की कीमत हमेशा उसके मांग और पूर्ती पर क्या करती है निर्बर करती है तो मांग और पूर्ति का क्या किया जाता है इसमें विशलेशन किया जाता है देखिए दिखाईए सुक्षमार्थ शहस्र में मांग और पूर्ति का विशलेशन को महत्वा पूर्णस्तान है क्योंकि किसी भी वस्तु की कीमत उसकी मांग और पूर्ति पर क्य पर करती है अगर कोई चीज मुझे पसंद है तो मैं खरीदूंगा नहीं खरीदूंगा मतलब जो मांग हुई मांग करा हूं मैं वसू चाहिए या नहीं चाहिए वो किसके उपर निर्बर करेंगी उपबुकता की विववार पर जैसे समझाता हूं मैं आपको मुझे आइफो करते हैं जो पूर्ती जो होती है उत्पादन की लागत पर निर्बर करती है देखिए अब उत्पादक की लागत जो है वह ज्यादा आ गए मतलब किसी को सामान बनाने में बहुत सारा खर्चा हो रहा है मतलब बहुत सारा पैसा लग रहा है तो चीज को उत्पादन करेंगा क्या नहीं करेंगा मतलब जो पूर्थी होती है उत्पादन के लागत पर और उत्पादक के व्यववार पर क्या करती है निर्वर करती है तो कोई भी आपसे पूछे मांग किस बात पर निर्वर करती है आपको एंसर करना है जो मांग जो निर्वर करती है न वो किसके उपर न निर्वर करती है और आपको पता है किसी भी वस्तुकी कीमत तब निशित होती है वेटा जब उसकी मांग और पूर्ती दोनों क्या हो जाए समान हो जाए तो देखो जिससे विशिष्ट कटक की कीमत कैसे निशित होती है यह सपश्ट करने के लिए मांग और पूर्ती का विश कीमत जो होती है वो मांग और पूरती पर क्या होती है तै होती है कैसे तै होती है सिखाऊंगे क्या सर हाँ बिटा एकॉनमिस मैंने बोला ना क्यों पूरी सिरी सिखाऊंगा तो उसमें हम आएंगे कि वस्तु की कीमत कैसे रिशित होती है तो इतनी बाद आपको समझ में आ महत्वा की शाका तो सुक्षमा अर्थशास्त्र को ना कल्यान करें अर्थशास्त्र की महत्वा कुनों शाका कहा गया क्यों कहा गया क्योंकि आपको मैंने पहले बताया कि यह जो अर्थशास्त्र है सुक्षमा अर्थशास्त्र यह बोलता है कि जो साधन सीमीत है उन सीमी साध गांवों में ज़्यादा से ज़्यादा संतुस्टिक कैसे मिले इस बात का ध्यान सुक्ष्म और तशीं स्राम भी रखा जाता है इसलिए तो इसको कले न करें वस्तु की कीमत निशित शित करते समय विभिणन साध्नों का नहीं है तो इस बात का अध्यान इसमें क्या जाता है अलग-अलग साद्रों की वित्रन से लोगों को अधिक्तम संस्ट्री से प्राप्त हुई है तो साद्रों का वित्रन पूर्ण कारेशमता से हुआ है या ऐसा कहा जा सकता है कि अधिक्तम संस्ट्री या कल्यान या सुक्ष तक सामान पोच रहा है या नहीं पोच रहा है इन सब बातों का भी इधान सुक्षम अर्थशास्र में रखा जाता है और यह जब रखा जाता है उसकी को हम क्या बुलाते है कल्यानकारी अर्थशास्र बुलाते है इसलिए एक महत्वा पूर्ण क्या है इसकी शाका है कल्यानक और स्वतंत्र बाद आपोषा कि अपने एक विशेस्ता है कुछ मननेता अगर इप पूरी वह हुए तो मैंनेता लागो ऑsystem पूर्मियन व्यां यहिंद्वर्वार्रों नहीं हुँए अदार सिम्पल आप posव dense और fury पूल नियमoodle मननेता लागो नहीं हुए तो नियम कैसे लागो हुँगा तो यही तो सुक्षमा अर्थशासर पूर्णो रोजगार और स्वतंत्र बाजार मननेता पर क्या है आधारित है जैसे पूर्णो रोजगार एक मननेता है कि अर्थवेस्ता में पूर्णो रोजगार होंगा तबी सुक्षम अर्थशासर के नियम क्या होंगी बहुत सारी नियम लागो होंगे otherwise नहीं तो ये वाले नियम लागो नहीं होंगे तो यही बात लिखी है सुक्षम अर्थशासर का विशलेशन उपरोग दोनों मानने तो पर क्या है आदारित है पूर्णो रोजगार और स्वतंद्र बाजार मानने तो पर क्या है ये आदारित है इसी कारण सादनों का वित्रन अलग-अलग वस्तू के उत्पादन में किस प्रकार किया जाए ये समश्या उत्पन्ना होती है क्योंकि पूर्णो रोजगार है ना अब पूर्णो रोजगार है तो सादनों को कैसे वित्रित किया जाए ये समश्या रहती है हमने दो-चार बार पढ़े है तो ये चीज़ ये होती है सुक्षम अर्थ शहस्त्व बहुत सारी माननीत आपर क्या है आदारीद होता है जो मैंने आपको पहले भी पढ़ा दिया था क्या सिखा या अटेर आपको अर्थ शहस्तर की अर्थ बताया उसके विशेस्ता आया बताया और परिवाशा आया भी बता चुका हूँ मैं तो पहले तो मैंने आपको अर्थ जस्तर के बारे में बताया तो आइचिंग ये चीज आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन रही होंगी अगर विडियो अच्छी लगिए तो लाइक करना बिटा कोई कुश्यन होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बेजना और किसी टॉपिक के अबर विडियो हो चाते हो एकोनोमिस से रिलेटेट कोई भी टॉपिक हो आप कमेंट बॉक्स में बताये मैं उसके पर विडियो बना के आप तक जरूर पहुचाओंगा बस इस विडियो में बस इतना ही चैनल के साथ बने रही है मैं आपके लिए ऐसे ही नए नए अच्छे अच्छे विडियो बनाती लाओंगा जिससे के आपके conception study अच्छे से हो सके सो तब तब के लिए take care मिलेंगे हमारे नेक्स विडियो में